हेलो गाईस करंट अफेर्स फंडा में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपके साथ भी शेक शर्मा और आज किस वीडियो सेशन में हम 39 अपरेल तक के सभी इंपोर्टन करंट अफेर्स कवर करने वाले हैं हम इसे कितरा भी इस वीडियो को अंतर तक चरूर देखेगा आज भी आपको काफी कुछ जानने के लिए मिलेगा साथी, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताने चाहूंगा इस यहाँ हमारे डेली करंट आफेर्स पीडियेफ वीकली पीडियेफ, मंतली पीडियेफ और हर महीने के बैंकिंग अड़ी का वनिर मेंबरशी प्लान आप जोइन कर सकते हैं का लिंक आपको वीडियो के डिस्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कॉमेंट में मिल जाएगा आपको बतादे इस वनियर मेंबर्शिप प्लान के तहत हम आपको जितना भी हमारा पीडियेफ कॉंटेंट है वो प्रोवाइट कराते हैं जिसे आप डाउनलूड कर सकते हैं प्रि कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस पीडियेफ कोर सम्बंदित तो कॉमेंट बोक्स में आप अवश्य लिखेगा चले फिर करते हैं शुरूआत इस वीडियो सेशन की सबसे पहले आचा कोश्चन देख लेते हैं इसका अंसर आपको अभी कॉमेंट बोक्स में करना है विच साइट इस दा वर्ड्स बिगेस् नुकलियर फार जेनरेशन साइट अंडर कंसिडरेशन एट परजेंट वर्दमान में विस्वकी सबसे बड़ी परमान उर्जा उत्पातन साइट किस स्थान पर विचारा धीन है ओप्शन से तापी, गुजरात, काईगा, करनाठका, जैतपूर, महारास्ट्र या फिर कुंदन कुलम, तमिल नाडू जल्दी से अंजर कर दीचे, फिर हम आगे बढ़ेंगे और इसी तरह के कुश्चन्स जैदी आप प्रैक्टिस करना चाते हैं तो करेंट अफेर्स फंडा को टेलिक्राम पर जुरू जोइन कर दीचे, करेंट अफेर्स फंडा नाम से मारा चैनल है डेली आपको स्टैटिक और कर इंटर फिर से सम्मंदित क्विज वहाँ पर मिल जाते हैं वो हैस रिसेंटली बीन इलेक्टेट दे प्रैजिडेंट अफ दे साइकलिंग फेडरेशन आफ इंडिया हाली में साइकलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया का द्यक्ष किसे चुना गया है ऑप्शन सापके सामने सही आंतर ऑप्शन ए है पंकत सिंग आपको जानना चाहिए पंकत सिंग जोकी नोईडासी बीजेपी एमेल ने हैं और यूनियन डिफेंस मिस्टर राइनास सिंग के ब कि सुदीश कुमार इने ट्रेशरर इलेक्ट किया गया है विच एडिशन ऑफ जॉइंट मिलिट्र एक्सराइज बिटिविन इंडिया एंड यूके अजे वारियर 2023 हैस बिन स्टार्टेड इंड जोके बारत और यूके के बीच एक सिंग्त सैन्य अप्यास अजे वारियर 2023 क कि एक जॉइंट मिलेक्ट एक्सराइज है भारत और यूनाटिक किंग्डम के बीच में इसका साथ वा संस्क्रण सेवंथ एडिशन यूनाटिक किंडम के सैलिस्परी प्लेंस में स्टार्ट हुआ है आपको बता दिए एक बायनियल ट्रेनिंग इवेंट है यानि कि दो साल से कौन पाटिस्पिट कर रहें इसमें रोयल पर है और भारत की योड़से विहार आजिमंट क्यें जो चूप्स हैं रॉप्स से और जाल कर राइक आउप्सिव इसमें एं यह नेपाल से करते हैं औप्शन्स आपके सामने हैं सही हांतर औप्शन यह है एन्वीएफसी देखें नियो बैंकिंग प्लैटफॉर्म जुपीटर इसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से नोन बैंकिंग फाइनेंशल कंपनी एन्वीएफसी लाइसेंस मिल गया है तो अभी एन्वीएफसी का कारी सकता है एन्वीएफसी जाने लेते हैं कि क्या होते हैं एक्जाम में क्वशन्स बन जाता है नोन बैंकिंग फाइनेंशल कंपनी यह वह कंपनी होती है जो कंपनी सेख 1956 के तहित रिजिस्टर होती है और लॉन्स एडवांसेज और जो कर्मेंट या फिड़ लोकर अथरी द् टोक्स बॉंड डिवेंचर्स इस तरह के बिजनस में इंगेज़्ट होते हैं लेकिन यह प्रिंसिपल बिजनस इनका अग्रिकल्चर एक्टिविटी नहीं होता है या फिर पर्चेस ऑफ सेल अफ एनी गूड्स नहीं होता है नहीं यह कोई इस तरह की सर्विस प्रोवाइड क एक्सेप्ट नहीं कर सकते और यह चैक पिजारी नहीं कर सकते जोकी पेमेंड एंड्स and settlement system का हिस्सा nbfc nahi होते हैं bank होते हैं वो check भी जारी कर सकते हैं क्योंकि payment and settlement system का भी सा होते हैं demand deposit एक्सेट कर सकते हैं banks लेकिन every nbfc ऐसा नहीं कर सकते अच्छा आप सभी जानते हैं जो banks होते हैं उन्हें जो पैसा होता है उसको insure करके रखता है आपका deposit insurance and credit guarantee कोर्परेशन डी इसी जी सी ठीक है वो पैसे इंशोड रहता है लेकिन एन बीएफसी में जो जमाराशी है वो इंशोड नहीं रहता है एन बीएफसी जिनका एसेट साइज 500 क्रोड रूपे से ज्यादा को होता है उन्हें सिस्टेमिकली इंपॉर्टेंट एन बीएफसी रिष्टर्ड होती हैं और इंशोरेंस वाली आपका आयारच डीए के साथ भी रिश्टर्ड होती है यह सभी NBFC आरल वे के साथ हो ब्लब मेंश कंपनी एकसेप्ट सीबीडिसई रूपी फोर प्रीमियम पेमेंट कौन से कंपनी प्रीमियम भकताने के लिए रूपी स्विक देखे Reliance General Insurance इंडिया की फर्स्ट General Insurance Company बन गई है जो की प्रीमियम पेमेंट्स के लिए रिजर बैंक ऑफ इंडिया की जो सेंटल बैंक डिजिटल कंसी है इसको एक्सेप्ट करेगी तो कंप्री ने इसके लिए यस बैंक के साथ पाटनर्शिप किया है क्योंकि यस मैंक का जो की रूपी फ्लैटफॉर्म है उसी के थ्रूं यह प्रीमियम क्लेक्ट किया जाएगा आप सभी जानते हैं जो रिटेल डिजिटल रूपी प्रोजेक्ट है इसे अर्वी द्वारा लॉंच किया गया फोर लीडिंग लेंडर्स के साथ मिलकर सब्सक्राइब कर सुरुआत में और मॉंबाई निव डेली में इसको लॉंच किया था बैंगलूरू भूवनेश्वर में भी एक दिसम्बर दोजार बाइस को और अभी और भी सिटीज में जो है एक्स्टेंट किया जा रहा है इन दी कॉंटेक्स्ट ऑफ टा फर्टिलाइजर लॉंच्ट बाइ इफको इफको द्वारा सुरू किये गए और वरक के संदर में डी एपी का पूर्ण रूप किया है औप्शन आपके सामने हैं सही आंसर ऑप्शन डी है डाई अमोनियम फॉस्वेट देखे कोपरेशन में इस्टर अमित्शाह इन्होंने इफको नैनो लिक्वीड डी यानिकी डाई अमोनियम फॉस्वेट फर्टिलाइजर लॉंच किया है कमर्शल सेल के लिए 600 रुपे पर 500 ml बॉटल इसका रेट रहने वाला है और यह इसलिए क्या गया है क्या आपको जानना चाहिए भारत जो नैनो डिये बी में एट परसेंट नाइट्रोजन है 16 परसेंट फॉस्फोरस है इस बॉटल में जून 2021 की बात है इंडियन फार्मर्स फार्राइजर को प्रेटिव लिमिटेट इफको इसने वार्ड की फस्ट नैनो यूरिया फर्टिलाइजर को लॉंच किया था और अब इ यूट्रेंट बेस्ट सब्सेटी पॉलिसी भी चला रहा है फॉस्फेटिक एंड पोटेशिक फटिलाजर्स के लिए इफको के चेर्में दिलीव संगानी है इफको के अभी आने के लिए किस मंत्रा आप लिविंग के साथ समझोते कि अपर परस्टाक्षर किये हैं और उप्शन्स आपके सामने सभी आंशर ऑप्शन्स रहेगा मिस्ट्री ऑफ सोसल जस्टिस एंड इंपाव्मेंट इसने में मेमोरेंडम ऑफ साइन इसके साथ डॉक्टर बी आरंबेट का इंटरनेसल सेंटर नियू डेली में क्यों किया है ताकि जो यूथ है विमन एंस्ट्रेंट से उनके बीच में नसा मुक्त भारत अभियान का मैसेज दिया जा सके तो मिनिस्ट्री ऑफ सोसल जस्टिस एंड इंपाव्मेंट गवर्मेंट और विडिया जो ट्रक की पुरी समस्थिया है हमारे देश में इसके जो डिमांड बढ़ रही है उसको रोखने के लिए नेस्टन एक्शन प्लान फोर ट्रक डिमांड डिटक्शन भी चला रही है व ऑप्शन आपके सामने से यांसर ऑप्शन सी है एमिरेट्स देखे दुबाई बेस्ट एरलाइन एमिरेट्स इन्होंने एक नया इनोवेशन अपना लॉंच किया है यह वाइड की फस्ट रोबोटिक चेक-इन असिस्टन जिसका नाम है सारा तो सारा क्या करेगी जो कस्तमर रिकर्गनिशन टेकनोजी को यूज किया है और बोर्डिंग पास भी फ्रिंट कर सकती है जिससे की चेक-इन प्रोसेस और एफिशेंट बन सकता है यह पॉर्टेबल भी है ठीक है इसको एक जगह से दूसरे जगह भी ले जाए जा सकता है 100 अबर अपॉर्ट वन हैँड़एल्थ अडवांटेज एल्थ केर इंडिया टॉंटीटीटी टॉंटीटीटी के च्छाटवेशन प्रॉप्शन आपकर सामने से यह अंश्रोप्शन भी है नरेंद्र मोधी देखे प्राइमिस्टर नरेंद्र मोधी ने प्रगति मेना निय डेली में नियु देली में वन अर्थ फन हेल्थ एडवांटेज हेल्थ के इंडिया टॉंटी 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 तरी को इनुग्रेट किया है Mr.Fanith Family Welfare ने Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry के साथ मिलकर इस वन अर्थ वन हेल्थ एडवांटेज हेल्थ के इंडिया टॉंटी टॉंट्री के सिक्थ एडिशन को लॉंच किया साथ है आपको जाना चाहिए प्राइमिस्टर नेंद मोदी ने गुजरात में इस्टेट वाइट अटेंशन ओन ग्रिवेंसेज वाइप्लिकेशन आफ टेक्लोजी इनिशेटिव यानि कि स्वाकत इनिशेटिव कि 20th anniversary को भी अटेंड किया है वाया वीडियो कॉन्फरेंसिंग प्यम मोदी द्वारा अप्रेल 2003 में इस इनिशेटिव को लॉंच किया गया जब यह राज्य के मुख्य मंत्री थे विज़िश कंट्री इट इनिडिया एनौंस मेंकिंग तन नेट डिरो इनुवेशन वर्चिवल सेंटर वारतने किस देश के साथ नेट जीरो इनुवेशन वर्चिवल सेंटर बनाने की कोशना की है उप्शनस आपके सामने से इअन्फर ऑप्शन ए है युनाइटिड मिलकर इंडिया यूकिन नेट शीरो इनोवेशन वर्च्वल सेंटर को इस्तापीत करेंगे तो दोनों ही कंट्री से जो भी स्टेक होल्डर से वह दोनों ही मिलकर कुछ एरियास पर फोकस करेंगे जिनमें की है डिकार्वनाइजेशन ऑफ मैनिफेक्ट्रिंग प्रोसेस एंड ट्रांस्पोर्ट सिस्टम्स एंड क्रीन हाइड्रोजन एज रिनुबल सोर्स इंक्लूड है अच्छा आप एक बात यह जाद रहें रोड्मैप 2030 यह किससे संबंदी थे भारत और यूके से संबंदी थे रो सब्सक्राइब और यूरोपियन कंट्रीज यूरोपिया देशुदारा उत्री सागर सीखर सम्मेलन कहां अच्छित किया गया सही आंसर अप्शन भी है बेल्जियम कि देखे नाइन यूरोपियन कंट्रीज ने हाली में एक डिक्लेरेशन साइन किया है ताकि जो नॉर्थ स सब्सक्राइब इस नॉर्थ से सम्मेट की और यह ऑस्टेंड बेल्चिम में होई है तो बेल्चिम डेनमार्क फांस जर्मनी आर्लेंड लग्संबर नेदरलेंड्स नॉर्वेंड यूनाइटिक्रीडम रही है इसका अब्जेक्टिव है कि जो नॉर्थ सी है उसको लार्ज सम्मेट में कुछ टार्गेट सेट किये गए हैं जैसे कि एटलिस्ट वन टॉंटी गिगावाट की एनरजी हम प्राथ कर सके 2030 तक नॉर्थ सी से फस्ट सम्मेट यह 2022 में हुई थी एपसर डिकलेरेशन यहां पर साइन किया था डेनमार्क में सम्मिट हुई थी नॉर्थ सी क से बात करें तो यह ग्रेट ब्रेट डेरमार्क नॉर्वेय जर्मनी नेधर लैंड्र बीगेट रांस बेल्जिमन और फ्रांस के बीच में ऐं है अटलांटिक ओशन को इंगलिस चैनल से कनेक्ट करता है और एलैंटीट conti 시청 को नॉर्विजिन सी से कनेक्ट करता है नॉर्थ म विच कंट्रीज फर्स्ट ओयल रिफाइनरी बिल्ट एंड फंडेट विद इंडियन असिस्टेंस विल बी कंप्लिट बाइ टॉंटी टॉंटीफ बारत्य सायता से निर्मित और विद्पॉसित किस देशी पहली तेल रिफाइनरी दोजार पच्छिस तक पूरी हो जाएगी स सब्सक्राइब यह दोजार पच्छिस तक कंप्लीट हो जाएगी इसे बना रहा है और फंड कर रहा है इंडिया तो इसका नाम में मंगोल ओंड रिफाइनरी और वन पॉइंट टू बिलियन युएस टोर का इंडियन सफ्ट लॉन इसमें यूज किया गया है मंगोलिया की सब्सक्राइब बात करें कैपिटल अलंबाटार है और करन्सी है टॉट रॉक है एक लैंड लोग कंट्री है इस्ट इस्या में रैशिया और चाइना के साथ बोर्डर बनाती है विश स्टेट हैस बीन अवार्ड़ेट कंट्री प्रिस्टीजियस हुट को अवार्ड कि इस हुट को अवार्ड 2022-2023 दिया गया है तो यह वार्ड इनको दिया गया है बैस्ट प्रैक्टिसेस तो इंप्रूब दा लिविंग इन्वार्मेंट 2022-23 केटेगरी फॉर क्लीनिनेस और एक लाग रुपे की अमांट भी एमांट भी यूपी गवर्मेंट को दी गई है इस पर बाइदा ग्रीन औरगनाइज़ेशन देग्रीन और इस कंपने को ग्लोबल गोर्ड अवार्ड सम्मानित किया गया है और अप्शन आपके सामने से यांस्ट अप्शन दी है पार्ग्रीट पार किद्ध कोर्पेशन ऑफ इंडिया लिमिटेट पीजी सी आई याल जो कि म मियामी यूसे में हुआ है तो पावर ग्रीट का जो CSR वर्क है कोर्पेट सोसे रिस्पोंसिलिटी वर्क जो है जिसके तैत इनोंने जैपतना ब्लोक ओफ कला हंडीड स्टिक उडिसा में जो टैन विलिजेस हैं यहां पर अगरिकल्चर प्रोडुक्टिविटी रूरल इसके इंप्रोव्मेंट के लिए काम किया है विजह तो फॉलोइंग है और्गनाइज इंट्रेस्ट्र कॉंफरेंस और अप्टिमाइजिंग हुमन कैपिटल ऑफ आफ आंप फोर्सेस साइकोलोजिकल प्रस्पेक्टिव इन डेली निम्री कित्वर से किसने दिल्ली में सास साइकोलोजिकल प्रस्पेक्टिव इसको और्गनाइज किया गया है जो डेली बेस लेटरी है डिफेंस इंसिट्ट ऑफ साइकोलोजिकल रिजर्च डी आई प्यार के द्वारा डेली में ठीक है तो इसका मसकत नहीं रहा है जो भी आन फोर्सेस में जो हीमन कैपिटल है उस सब्सक्राइब के चीफ पेटरन रहे हैं डॉक्तर समीर भी कामत विच आइटी सुन्या सस्टेंबल हाउसिंग अर्बनाइज अर्बनाइज अर्बनाइजिंग नेशन बाइट्स यंग एस्पिरेंट्स टीम सिक्योड सेकंड प्लेस इन सोलर डेकाथन बिल्ट चलेंज इन युनाइटेड इस्टेट्स सब्सक्राइब के अमेरिका में सोलर डेकाथन बिल्ट चैलेंज में आइटी बंबे की शुन्या टीम ने दूसरा इस्थान हाशिल किया है देखें इंडियन स्टोफ टेक्नोजी आइटी बंबे कि शुन्या जो टीम है सुन्या मतलब और अरबनाइजिंग नेशन वाइट्स यंग एस्पिरेंट्स इसने सोलर टेकाथन बिल्ट चैलेंज जो कि युनाइटेड इस्टेट्स में हुआ है यहां पर सेकंड प्लेस इसने पाया है सेकंड इस्थान इसको मिला है क्यों मिला है क्योंकि इसने जीरो एनरजी हाउस है ताकि मुंबई की जो होट एंड हुमें हुमिट क्लाइमट है यहां पर जो एर क्वालिटी चैनलेंजेंगें उनको एक्रस किया सकें तो केवल यहीं टीम थी भारत की और सी इसने आपर पार्टिस्पिट किया आउट अट अफ तर्टीटू टीम्स एक्टर मामुकोया प देखे पॉपुलर मलयालम एक्टर ममुकोया इनका हाली में निधन हो गया है चैतर साल के थे यह 1979 में अपना एक्टिंग डेब्यू किया था एक और अविचरी जान लेते हैं जाने माने ओरेटर एंड रिटार्ट साइंटिस्ट डॉक्टर एन को पाला कृष्णन इनका भी सबसे बड़ा सैन्य खर्च करने वाला देश था और आपके सामने से यह युनाइट इस्टेट्स देखे स्विडिस्टिंग आप सभी जानते हैं स्टोखम इंट्रेंसल पीस रिसर्च इंस्टिटूट एसाई या राई शिपरी तो इसने हाली में रिपोर्ट जारी कि है उ जो जार इकीस से कंपेर करें तो 6% तक इसकी मिलिट्री स्पैंडिंग बढ़ी है तो 2022 में इसकी मिलिट्री स्पैंडिंग रही भारत की 80 1.4 billion US टुलर की ठीक है से 6 प्रतिशत ज्यादा और 2013 से 47 प्रतिशत ज्यादा 2020 में इंडिया की जो मिलेटरी स्पेंडिंग थी यह 76.6 बिलियन युएस डॉलर थी और उस वक्ति थर्ड नंबर पर था युनाइटेड स्टेट्स की बात करें जो की वाइट की मिलेटरी स्पेंडिंग का 39 परसेंट जो है शेयर रखता है यह टॉप स्पेंडर रहा है इसके बाद चाइना रहा फिर रशिया और चोते नंबर पर इ स्पेंडिचर यह भी 2022 में 3.7 परसेंट तक बढ़ा है और 2240 बिलियन युएस डोलर पहुंच गिया है तो एक महत्योपुर्ण रिपोर्ट है भी याद रखेगा इसके आंक ले प्रिवेस असाइन्मेंट कोस्टेंस के आंसर देखते हैं किंग स्टेश और नेशनल हॉलिट फास्टेस्ट पेसर तो टेक 200 विकेट्स इंटी 20 क्रिकेट आंसर इस शाहिन अफ्रीदी इसका आंसर किसीने भी सही नहीं किया है सब ने इस प्रिवेस पूंगा लिखा हुआ है इसमें जो क्वेशन्स पूछे गए जनल अमेंटेस या करेंट अफेस संबंदी जोने डिसकस कर रहे थे इससे पहले हम तीन कोशन देख चुके हैं आज देख लेते हैं दो क्वेशन तो question है the resolution adopted by the United Nations General Assembly on 3rd March 2021 decided to celebrate the year 2023 as the International Year of Options and Basic Sciences for Sustainable Development Glass Millets या फिर Camelets आंसर होगा Millets तो आप से भी जानते हैं 2023 को हम International Year of Millets मना रहे हैं अच्छा है इस question में भी एक और question है आप से भी पुछा सकता है कि United Nations General Assembly ने जो यह 2023 को International Year of Millets मना रहे हैं इससे संबंदित resolution कब adopt किया था तो याद रहे हैं तीन मार्ट 2021 हो या फिर मार्ट 2021 यह भी आदर आप दख सकते हैं तो एक question यह भी है अब आप खुद को देख लिजिए क्या आपका ध्यान इस चीज़ पर गया था कि हम यह भी पढ़ें कि जो resolution है वो कव एडॉप्ट किया गया ठीक है एक और question देख लेते हैं simple question है who among the following is known as Pioli Express options है हमादास दूती चंद पीटी उसा या फिर शाइनी अप रहा हम तो आप सभी इसका अंसर जानते होंगे पीटी उसा चले आज की assignment questions देखें काफी मैंत पूर्ण questions है सो भी name the parent organization of blink kit as per India's first water body census which state has the highest number of tanks as per India's first water body census which state has the highest number of lakes as per India's first water body census which state has the highest number of ponds and reservoirs as per India's first water body census which state leads in water conservation is key तो हाली में census जारी की गई है मैंने आपको डिटेल में भी बताया है तो इन पांचो questions के आंसर आप comment box में अवश्य दीजेगा साथिक रंट अफिर्स फंडाग आप टेलिग्राम पर भी जोन कर सकते हैं यहां पर एकुले वीडियो अपटेट्स और करेंट की जैसे हमाँ आप सब्सक्राइब डालते रहते हैं साथी discussion group में आप किसी भी question का solution पा सकते हैं दोस्ते आपर हमारे कर इंट फिर्स की प्लेडिश दी गई है इसको आप जुरूर देखें अपने दोस्तों के साथ फैलो एस्टों साथ हमारे कर इंट फिर्स को शेयर जूरू करें आज का इस सेशन आपको कैसा लगा कॉमेंट बुक्स में वश्य बताईएगा थैंक्यू गाइस